नमस्कार आपका स्वागत है एश्या नीज इंडिया में आपके साथ मैं पून हूँ असुद्धिन ओवेसी ने सेम सेक्स मैरिज को लेकर आई सुप्रीम कोट के पैसले पर प्रतिक्रिया दी है ओवेसी ने मंगलवार को अपने आधिकारिक एक्स हैंडा से पोस्ट किया सुप्रीम कोट संसर्दी सर्वोच्टा के सिद्दान को बरकरा रखा है यह तरह करना अदलातों पर निर्वर नहीं है कि कौन किस कानून के तहट शादी करेगा ओवेसी ने बिन्दुवा तरीके से अपनी बात कही उन्होंने आगे कहा मेरा विश्वास और मेरी अंतरात्मा कहती है कि शादी केवल एक पुरुष और एक महिला के बीच होती है यह 377 के मामले की तरह गैर अपरादी करन का सवाल नहीं है यह विवा की मानिता के बारे में है यह सही है कि सरकार इसे किसी एक और सभी पर लागू नहीं कर सकती ओवेसी ने पोस्ट में लिखा मैं बैच की स्टिप्पनी से चिंतित हूँ कि ट्रांसजेंडरल लोग स्पेशल मेरिज एक्ट और परसनल लोग के तहर चादी कर सकते हैं जहां तक इसलाम का सवाल है तो यह सही व्याक्या नहीं है क्योंकि इसलाम दो बायलोजिकल मेल या दो बायलोजिकल फीमेल के बिच व्याकों मानिता नहीं देता है अब इसी ने लिखा मैं नयाए मूती भट से सहमत हूँ की स्पेशल मेरिज एक्ट की लिंक्त अटस्त व्याक्या कभी कभी नयाए संगत नहीं हो सकती और इसके प्रेड़नाम सवरुप महिलाओं को अनपैक्षित तरीके से कमजोरियों का सामना करना पड़ सकता है इसी के साथ बनेव है इश्योनिस इंडे के साथ बनेवाद